बिसमिल्लाहिर रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम मैं हूँ शराज अली आपका फिजिक्स टीचर आइए स्टार्ट करते हैं टॉपिक नंबर 1.4 फिजिक्स फेडरल बोर्ड इंटरनेशनल सिस्टम ओफ यूनिट इसका लास पार्ट रहे जो के रिलेटेड है जो मैट्रिकल क नाइनटीज को नाइंटीन सिक्स्टी के अंदर जो वेट और मियर के उपर कॉंफरेंंस हैल्ड हूई थी पैरिस में उसमें कुछ रिजल्ट के एन् canon किये गे थे उनमें यह डिशाइड किया गया था तब यह डिक्ञा सह कुंछ इसकीक्षा नाम देंगे उन quantities को नाम देंगे geometrical quantities जैसे कि हम geometry में पढ़ते हैं geometrical quantities जैसे एंगल एंगल इनके units को supplementary unit कहते हैं एंगल भी हम जानते हैं दो तरह के एंगल होते हैं प्लेइन एंगल को इसालेड एंगल प्लेइन एंगल का unit होता है रेडियन रेडियन को हम आरेडी से लिखते हैं कहीं पर भी आरेडी लिखा हुआ है इसका मतलब है रेडियन एंगल का unit तौप एंगल को हम वोलते हैं ती रेडियन औरसे रेडियन ko हम लोक एजिनिषाए रिप्रिजेंट करते हैं हम लोग SR से रिप्रिजेंट करते हैं स्टी रेडियन को यह हमारे पास एंग्जिमेट्रिकल अब स्टूडेंट इसको समझने के लिए हम कोई ऐसी चीज कंसिडर करते हैं जो के 2D है टू डामेंशनल है जैसे के पेपर जैसे के सर्कल सर्कल 2D क्यूं है टू डामेंशनल क्यूं है क्यूंके इसकी ठिकनेस नहीं होती इसलिए यह 2D है टू डामेंशनल है तो स्टूडेंट आईए हम लोग आपके सामने में यह सर्कल बनाया होगा है इसका यह सेंटर है और हम लोग जानते हैं सर्कल से बाउंडरी तक का डिस्टेंस कहलाता है रेडियस अगर मैं एक और डिस्टेंस ले लेता हूँ सर्कल के सेंटर से बाउंडरी तक उसको भी हम नाम देंगे रेडियस का याद रखिएगा स्टूडेंट सर्कल के जितने भी रेडियस होते हैं उन सब की लेंथ इकल होती है सर्कल के जितने भी रेडियस होते हैं आप जतनी बार मर्जी सेंटर से सर्कल तक का डिस्टेंस मैयर करेंगे सेम आएगा चाहे आप इधर कर लें, इधर कर लें, कहीं पर भी कर लें, सेम आएगा और इसको हम नाम देते हैं, center O से रिपेजन किया हुआ तो ये वाला जो हिसा बन जाता है न, इसको हम बोलते हैं, arc arc length इसको हम बोलते हैं, arc length student ये δो radius के दर्मयान वाला हिसा होता है इसका distance भी radius के एकवल होता है ये spaghetti के ही एकवल होता है ये ये आर्क है two radius के दर्मयान एक आर्क है radius हर radius की length आ रहे है तो इस arc की length भी आ रहे है मतलब कि इन दोनों radius के दरमयान जो arc length है वो भी radius के equal है तो अब हम define करते है student radian क्या होता है radian क्या होता है radian is the angle substandard is a plane angle यह plane angle होता है याद रखियेगा two dimensional angle होता है यह radian के बारे में आपने याद रखने है radian is a plane angle two dimensional angle जो के center के circle पे बनता है हम यहाँ पर लिखेंगे one radian यह one क्यों लिखा है यह मैं आगे जाके आपको पता चल जाएगा one क्यों लिखें जब हम इसका formula लिखेंगे तब हम आप तब आपको पता चल जाएगा यह one क्यों आया है यहाँ टू क्यों नहीं आया थ्री क्यों नहीं आया अधर कोई number क्यों नहीं आया यहाँ one ही क्यों आया है हम डिफाइन कर रहे है रेडियन को रेडियन इस दा प्लेइन एंगल टू डिमेंशनल एंगल अपस्टेंड एड़ अड़ इसको हम सरकूंफेरंस कहते हैं एनी पोर्शन जो होता है ना सरकल का उसको हम सरकूंफेरंस कहते हैं सरकूंफेरंस कहलाता है कट आफ दा सरकूंफेरंसundo大 रेडियस आफ डा कि रेडियन तब कहला एगा जब सरकूंफेरंस की लेंठ भी उत्नी होगी जितनी रेडियस की लेंद है तो यह आपकी डेफिनेशन लिखी हुई है मैंने उसी को रिपेट किया है रेडियन इस दा प्लेइन एंगल टू डामेंशनल एंगल सबस्टेंडेड जो बनता है एड़ दा सेंटर ओफा सरकल काट ओफ विच कट ओफ दा सरकमफेरेंस जो के सरकमफेरेंस को कट करत होता है सरकमफेरेंस कोई भी पोर्शन होता है जो सरकल की बाउंडरी पर होता है ठीक है तो याद रखिएगा स्टूडेंट वन रेडियन इक्वल टो फिप्टी सेवन पॉइंट ट्री डिगरी के कवल होता है अब आप कहेंगे यह कैसे आया यह कैसे प्रूव हो है वन रेडियन तो इसका प्रूव भी है इसका प्रूव कैसे है जैसे हम जानते हैं सरकल की सरकमफेरेंस टू पाई के कवल होता है और स्टूडेंट मैं यहां से यहां पर रेडियन हम लिखेंगे है अगर स्टूडेंट मैं यहां से वन रेडियन रहने दूँ और टू पाई को उदर जाके टिवाइड कर दो डिनॉमिनेटर में तो मेरे पास यह आजाएगा और आप लोग जानते हैं पाई की वैल्यू कितनी होती है 3.14 और जब हम इसको मल्टिप्लाइ करके 360 पे डिवाइड करेंगे तो हमारा ये प्रूव हो जाएगा 1 रेडियन इक्वल होता है 57.3 डिग्री के ये याद रखिएगा स्टूडेंट आगे याद रख रहा है आपने कि दो चीजें आपने याद रखनी है नमबर वन रेडियन एंगल इन रेडियन इक्वल टू आर्क लेंथ आर्क लेंथ ओवर रेडियस ये चुक्कि आपको मैंने डियाग्राम बनाके दिखाई है कि जो सरकल का रेडियस है वो भी आर है और आर्क लेंथ भी आर है आर को जब हम आर पे डिवाइड करेंगे तो ये किसके एक्वल हो जाता है वन के तो डेट्स वाई मैंने आपको बताया था ये वन रेडियन के एक्वल होता है और आपने सेकेंड पॉइंट क्या याद रखना है सेकेंड पॉइंट आपने याद रखना है एड़ दा सेंटर ओफ ओफ आज सरकल देर आर टू पाई रेडियन दूसरा पॉइंट आपने ये याद रखना है ठीक है ये था रेडियन के बारे में अब हम डिफाइन करते हैं स्टी रेडियन क्या होता है स्टी रेडियन को sr से रिप्रेजेंट करते हैं sr से रिप्रेजेंट करते हैं तो sti radian क्या होता है sti radian three dimensional angle होता है यह solid angle है यह solid angle है यह हमारे पास circle है circle का यहाँ पर जो portion बन रहा है यह अगर मैं circle को इसके axis के around rotate करवाना शुरू कर दूँ तो यह rotate करेगा इसलिए यह three dimensional है यह जब यह rotate करेगा तो इसकी आपको thickness नजर आएगी आप इसकी thickness को दिखोगे thickness होने की वज़ा से यह three dimensional है 3D है और अगर मैं जब यह 3D हो जाएगा इसके circle से center से boundary तक radius draw करूं तो बहुत सारे radius draw किये जा सकते हैं बहुत सारे radius draw किये जा सकते हैं चुक्छे बहुत सारे radius draw किये जा सकते हैं तो इसलिए मैं आप से बोलूँगा कि इसका जो हमारे पास area बन जाएगा इसका हमारे पास area बन जाएगा इस area की वज़ा से हम इसको स्टी रेडियन कहते हैं ये भी radius है ये भी radius है और हमारे पास ये जो बन जाएगा area का formula होता है r square और ये एकवर होगा sr स्टी रेडियन के तो स्टी रेडियन स्टूडेंट क्या होता है इस solid angle है three dimensional angle है ये भी सबस्टेंड होता है the center of a circle इसको हम surface of sphere भी बोलते हैं या इसको हम क्या बोलते हैं या इसको हम patch भी बोलते हैं या इसको हम patch भी बोलते हैं या इसको हम patch भी बोलते हैं याद की जब मैंने आपको रेडियन क कि डिफाइन कि करा था हम भी सेंटर बंदते हैं यह सालिड और यह इस पैच के एकवल है जो कि हार स्केर के रिखवल पैच के रिख़गे कि अच्वेर के स्वेर के स्केर की करोना चाहिए उश्कुर आपने जब यहां पर क्या बात याद रखनी है इसका आपने क्या याद रखना है इसके बारे में आपने याद रखना है एंगल इन्स्टी रेडियन इक्वल टू एरिया ओफ पैच ओवर रेडियस के नहीं रेडियस के स्केर के इक्वल होगा और दूसरा पॉइंट जो आपने याद रखना है वो क्या याद रखना है एट दा सेंटर ओफ आ सरकल देर आर फोर पाईस टी रेडियन यह आपने याद रखना है दो वातें फॉर्मुला और इसके बारे में जो मैंने आपको पॉइंट बताया है यह आपने याद रखना है अगर आपको कोई प्रॉब्लम है समझ नहीं आ रही तो अब हमें कमेंट्स करके अपने बारे अपने पॉइंट ऑफ यू का इजहार कर सकते हैं फीडबैक जरूर दीजेगा अपना बहुत ख्यार रखे गया थेंक यू झाल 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 झाल